तो दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि अगर हम डॉक्टर्स को स्टॉक पाइट दिलवा दें तो उससे भी हम लाखो रुपई की जो इंकम है वो हम जनरेट कर सकते हैं पर मन्त जी आँ दोस्तों जैते कि BMS डॉक्टर्स होगे, BHMS होगे, RMPs होगे या Chemist होगे जो भी आपके आसपास में जो डॉक्टर्स बैठे हुए हैं उनके जरीए भी हम लाखो रुपई की जो इंकम है वो जनरेट कर सकते हैं हमारे आसपास में इतना सारा जो बिजनस है वो मौझूद है लेकिन फिर भी स्टिल इंकम जो है वो बहुत कम जनरेट हो रही है हम यह जो एरिया बिलकुल खाली पड़ा हुआ है वहाँ पर अगर हम एपट लगाएं तो हमारा जो आउट्पुट है वो बहुत अच्छा निकल सकता है यानि कि जो अर्निंग है वो बहुत अच्छी हो तक्रिया है आप अपने सपनों को जो है वो पूरा कर सकते हैं जरह सोच के देखिए आपके आसपास में जो डॉक्तर हैं उनके पास में किस तरह के जो पेशेंट है वो आते हैं वो कौन सी speciality के doctor है कौन सा जो product है वो लिख रहे है आपने देखा हुआ कि जो pharma companies के salesperson है जैसे कि medical representatives हो गया है तो वो उनको मिलते है अगर वो उनको मिल रहे है तो यानि कि वो अपना जो product है वो लिखवा रहे है और pharma companies उनको 10,000, 15,000 या 20,000 तक की salary है उनको per month offer करती है लेकि वहाँ पर एक professional approach रहता है क्योंकि वो जो medical representatives होते हैं उनके पास में एक list होती है वो list या तो company उनको देती है या वो खुद बनाते है market में आकर तो जब वो market में आकर जब वो list बनाते है पूरी तो उनको पता चलता है उस area में कितने doctors है उनके लिए जो area है वो divide कर दिया जात है अब एक professional approach क्या आ रहा है company ने बोला हुआ है कि salary तुमको हम देंगे 10,000-15,000 या 20,000 जो salary हो तुमको हम देंगे तुमने हर हफते इन doctor से बात करनी है इनसे मिलना है फिर उन जो medical representatives के उपर एक area manager जो है वो उनके उपर आता है वो देखता है कि क्या जो MR है वो doctor से मिल रहा ह है या नहीं मिल रहा है यानि कि उनके ऊपर check रखा जाता है कि वो मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं और अगर वो मिल रहे हैं तो वो किस तरीके से बात कर रहे हैं professional तरीके से बात भी कर रहे हैं और उनके ऊपर बहुत सारा जो खर्चा है वो जो companies है वो बहुत जादा खर्चा भ जो मौका है वो हमारे पास मौझूद है अगर हम भी प्रोफेशनल अप्रोच रखें सिंपल ती चीज है आप जिस प्रोड़क के बारे में जानते हैं उसके बारे में आपको प्रॉपर जो नौलेज है वो होना चाहिए आपका काम क्या है कि डॉक्टर के साथ में ट्रस्ट ब मिल्डप कर लियां करके आपको हर फkęसे मिलना पड़ जो हीर और उसके बाद यह पर सब्सक्रेशनल अरुहाइँ तो जरा सोच के देखिए एक डॉक्टर आपको कम से कम मिनिमम पर मन्थ 10,000 BP की जो सेल है वो निकाल कर दे सकता है ये मिनिमम है मैक्सिमम जिन डॉक्टर्स के पास में बहुत जादा पिशेंट होते हैं वो आपको unlimited सेल तक जो है वो आपको दे सकते हैं और अगर आपने मालीजिए 6 महिने, 8 महिने में अगर आपने सिरफ 30 डॉक्टर्स 30 डॉक्टर्स अगर आपने अपने साथ में जोड लिए तो दोस्तो 3,000,000 BP का जो बिजनस है वो पर मन्थ आपका निकलना शुरू हो जाएगा क्योंकि अब डॉक्टर्स के पास में एक regular customer जो है जो patient है वो उनके पास में आता है वो patient उनके पास में बना हुआ है अब अगर हम normal किसी person को अपने साथ में जोड जोड़ते हैं तो क्या है कि पहले हम उसको सिखाएंगे फिर वो लोगों से मिलेगा वो list बनाएगा वो बाकी चीदे करेगा लेकिन doctors उनके पास में अल्यड़ी एक जो customer है वो बना हुआ है patient बना हुआ है उनके पास जो setup है वो लगा हुआ है उनके पास में जो आज़ पास में जो वो महौल है वो पूरा उनके पास में बना हुआ है हमें सिरफ उनको अप्रोच करना है कन्विंस करना है और अपना जो प्रोड़क्ट है उसके बारे में बताना है डॉक्टर्स आप से स्टॉप पॉइंट भी लेंगे क्योंकि उनके पाफ में जो सेटक है वो अलड़ी बना हुआ है अब इसमें हमारे जो 299 वाली जो प्रोड़क्ट रेंज है चाहे वो सिरफ ले लिजे टॉनिक, कैप्सूल, टैबलेट्स, ड्रॉप्स, कुछ भी ले लिजे वो सबी हमारे पास मौझूद है हर एक बिमारी को लेकर भी हमारे पास जो प्रोड़क्ट है वो मौझूद है आपको सिरफ वो जो प्रोड़क्ट है वो जाकर दिखाना है नॉर्मल मेडिकल रुपर एंटेटिव ही वैसे ही करते हैं वो जाकर दिखाते हैं, आपको भी जाकर दिखाना है एक डॉक्टर, उनको कम से कम आप मानके चलिए कि 10 से 20 थार, 50 थार रुपे की जो सेल है वो पर मंद की देते हैं, लाकूर रुपे सेल देने वाले भी है लेकिन अगर हम उनको कैप्चर कर लेते हैं तो दौरा सूच के लिखे कितना बड़ा जो huge business है वो हम यहाँ पर ले सकते हैं अब यह depend करता है हमारी approach के उपर तो दोस्तों अपने आज पास के जो doctors हैं उनके एक बड़िया सी list बनाएए उनको continuously मिलिए आपको trust build up करने में time लग सकता है time सरफ इसी चीज में लगेगा trust build up करने में जब आपने trust build कर लिया उसके बाद से आप जो product हैं उनको लिखवाना शुरू कर सकते हैं और doctor को जो stock point है वो भी आप offer कर सकते हैं और definitely लेंगे मान के चलिए कि अगर आपने 100 doctor से अगर आप मिलते हैं तो 100 doctor में से 10 से 15 doctor ऐसे होंगे जो आप से stock point ले लेंगे और 15 से 20 doctor ऐसे होंगे जो आपका जो product है उसको लिखना शुरू कर देंगे तो आप अपने जो product है वो pass की जो chemist shop होती है उनके पास भी पर खवा सकते हैं या जो doctors खुद product खुद लिखते हैं और खुद ही देते हैं आप उनके पास भी जो product है वो रह खवा सकते हैं तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा इसके बारे में प्लीज नीचे कोमेट जुरूर करेगा और डेफिनेटली दॉक्टर्स के साथ में अगर आप स्टॉक पॉइंट ओपन करवाते हैं तो लाथो रुपे का जो इंकम है वो आप जेनरेट कर सकते हैं तो पार्ट क्लब आसानी से सब भी जो लीडर्स हैं वो डिस्ट्रिबूटर्स हैं कर सकते हैं सिरफ अप्रोच अगर आप प्रोफेशनल रखें तो इस टार्गट को आसानी से हासिल किया जा सकता है ऐसे आपके लिए और बहुत सारी इंफोर्मेटिव वीडियोस हम लेके आते रहेंगे तब तक के लिए आप तभी का बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू